Hello friends, welcome to my YouTube channel. Chapter 7 से example 5 करेंगे। Is 68600 a perfect cube? क्या ये नंबर परफेक्ट क्यूब है? क्वेश्चन मार्क आपसे पूछा है। If not, अगर नहीं है, find the smallest number by which 68600 must be multiplied to get a perfect cube. अगर ये नंबर परफेक्ट क्यूब नहीं है तो फिर आप वो सबसे छोटा नंबर बताइए जिससे इसे मल्टीप्लाई करके परफेक्ट क्यूब बन जाए। अब इसी तरह के क्वेश्चन आप पीछे भी कर चुके हो, कहीं पे परफेक्ट क्यूब बनाने के लिए आपने डिवाइड किया था और कहीं पे मल्टीप्लाई किया था। बेसिकली पता कैसे चलता है कि परफेक्ट क्यूब है या नहीं है? हमें पहले गिवन नंबर के प्राइम फैक्टर्स करने होते हैं। अगर उसके जो फैक्टर्स हैं उनके ट्रिपलेट बन जाते हैं, यानी तीन तीन का पेयर बन जाता है, तो वो नंबर परफेक्ट क्यूब है, वरना नहीं है। तो शुरुआत तो वहीं से करनी होगी। पहले हमें इनके प्राइम फैक्टर्स निकाल लेते हैं। 68600, मैं स्टार्टिंग सबसे छोटे से करूंगा, 2 से करूंगा। 2 का रूल लग रहा है इसमें, पीछे 0 है, तो इसे 2 से जब हम डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा 34300। यहाँ पीछे 0 है, ये भी 2 से डिवाइड हो जाएगा। इसे डिवाइड करेंगे तो ये 17150 आ जाएगा। यहाँ भी पीछे 0 है, ये भी 2 से पूरा डिवाइड हो जाएगा तो आ जाएगा 8575। अब यहाँ पीछे 0 नहीं है, 2 से डिवाइड होने के लिए 0 2 4 6 8 होना चाहिए वंस प्लेस पे, इनमें से कोई भी नहीं है तो 2 से तो ये नहीं होगा। अब 3 से चेक करते हैं, 3 का रूल होता है डिजिट्स का सम कर लेते हैं। 5 और 5 10 हो गया, 7 और 8 15 हो गया, इनके डिजिट्स का सम 25 हुआ। 25 3 के टेबल में नहीं आता तो ये 3 से भी डिवाइड नहीं होगा। उसके बाद 5 आता है, 5 का रूल होता है कि वंस प्लेस पे 0 या 5 होना चाहिए, यहाँ पे 5 है, ये नंबर 5 से पूरा डिवाइड हो जाएगा। जब इसे 5 से डिवाइड करेंगे तो ये आएगा 1715। अब इसके पीछे भी 5 है तो ये भी 5 से डिवाइड हो जाएगा। 5 से डिवाइड करेंगे तो 3 4 3 आएगा। अब इसके वंस प्लेस पे ना तो 0 है ना यहाँ पे 5 है, तो ये 5 से तो डिवाइड नहीं होगा। नेक्स्ट प्राइम नंबर 7 होता है, ये नंबर 7 से डिवाइड हो जाएगा। ये 7 का क्यूब होता है, मुझे याद है। आपको भी कम से कम 15 तक के क्यूब्स और Cube Roots याद होने चाहिए। 7 से इसे डिवाइड करेंगे तो 49 आ जाएगा। 49 7 से ही डिवाइड होता है, 7 आ जाएगा। 7 7 से ही डिवाइड होगा, 1 आ गया। हो गए इसके प्राइम फैक्टर्स कंप्लीट। अब इन्हें लिख लेते हैं हम। यहाँ पे 2 इंटू टू इंटू टू और फिर 5 है दो बार, 5 इंटू फाइव और फिर सेवन है तीन बार, seven into seven into seven. अब आप देख रहे हो कि टू के तो यहाँ ट्रिपलेट बन गए हैं, ये जो टू है तीन बार है, फाइव सिर्फ दो ही बार है, सेवन के भी ट्रिपलेट बन गए हैं, ये भी तीन बार है। तो ये जो फाइव है इसके तो ट्रिपलेट नहीं बने ना, यानी इसके अंदर एक फाइव की कमी है। अब उस कमी को जब हम पूरा कर देंगे तो जो नंबर आएगा वो परफेक्ट क्यूब होगा। तो पहला जवाब तो हमारा यही है कि ये परफेक्ट क्यूब नहीं है, बताना है ना हमको। तो पहले तो हम यही लिखेंगे, no it is not a perfect cube. चाहे तो आप थोड़ा आगे रीजन भी लिख सकते हैं, बिकॉज यहाँ पे जो फाइव है उसके ट्रिपलेट नहीं हो रहे हैं। पहला आंसर तो नो हो गया। दूसरा हमें ये बताना था कि इसे मल्टीप्लाई किससे किया जाए, तो वो भी पता चल गया। दो पाँच तो है यहाँ पे, एक पाँच की कमी पड़ रही है, तो फाइव से ही इसको मल्टीप्लाई किया जाएगा। तो we must multiply it, it का मतलब है ये number, we must multiply it by five to get, to get लिखें या टू मेक लिखें, to get a perfect cube. क्योंकि फाइव से मल्टीप्लाई करते यहाँ पे एक फाइव और हो जाएगा तो फाइव के भी ट्रिपलेट बन जाएंगे। अब ये भी कर दिया मैंने, अब मैं परफेक्ट क्यूब भी बता देता हूँ, वो भी आप निकाल के दिखा देना। परफेक्ट क्यूब निकालने के लिए ये जो नंबर है सिक्स एट सिक्स डबल ज़ीरो, इसे आपको फाइव से ही मल्टीप्लाई करना है, तो मल्टीप्लाई कर देते हैं यहाँ पे रफ में, six eight six double zero multiply by five, five zero ज़ार ज़ीरो, फाइव ज़ीरो ज़ार ज़ीरो, फाइव सिक्स ज़ार थर्टी का ज़ीरो और थ्री यहाँ पे आ गया, फाइव एट ज़ार फोर्टी और ये थ्री फोर्टी थ्री आ गया, फोर यहाँ पे आ गया, फाइव सिक्स ज़ार थर्टी और फिर फोर थर्टी फोर हो गया, three four three zero zero zero, three four three zero zero zero, ये है परफेक्ट क्यूब नंबर। ये आपका क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।